गर्मी बढ़ती ही चली जा रही है। आशा करते थे कुछ कमी आएगी, लेकिन अनुभव आया कि गर्मी बढ़ती ही जा रही है। बीच में ये भी खबर आ गई कि शायद मानसून एक सप्ताह विलंब कर जाएगा, तो चिंता और बढ़ गई। करीबकरीब देश का अधिकतम हिस्सा गर्मी की भीषण आग का अनुभव कर रहा है। पारा आसमान को छू रहा है। पशु हो, पक्षी हो, इंसान हो, हर कोई परेशान है। पर्यावरण के कारण ही तो ये समस्याएँ बढ़ती चली जा रही हैं। जंगल कम होते गए, पेड़ कटते गए और एक प्रकार से मानव जात ने ही प्रकृति को विनाश करके स्वयं के विनाश का मार्ग प्रशस्त कर दिया। 5 जून पर्यावरण दिवस है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण दिवस है। पूरे विश्व में पर्यावरण के लिए चर्चाएँ होती हैं, चिंता होती है। इस बार यूनाइटेड नेशंस ने विश्व पर्यावरण दिवस पर zero tolerance for illegal wildlife trade इसको विषय रखा है। इसकी तो चर्चा होगी ही होगी, लेकिन हमें तो पेड़ पौधों की भी चर्चा करनी है, पानी की भी चर्चा करनी है। हमारे जंगल कैसे बढ़ें, क्योंकि आपने देखा होगा पिछले दिनों उत्तराखंड, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, इन हिमालय की गोद में जंगलों में जो आग लगी, आग का मूल कारण यही था कि सूखे पत्ते और कहीं थोड़ी सी भी लापरवाही बरती जाए तो बहुत बड़ी आग में फैल जाती है। और इसलिए जंगलों को बचाना, पानी को बचाना, ये हम सबका दायित्व बन जाता है। पिछले दिनों मुझे जिन राज्यों में अधिक सूखे की स्थिति है, ऐसे 11 राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ विस्तार से बातचीत करने का अवसर मिला। उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा। वैसे तो सरकार का जैसे परंपरा रही है, मैं सभी सूखा प्रभावित राज्यों की एक मीटिंग कर सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने हर राज्य के साथ अलग मीटिंग की, एक-एक राज्य के साथ करीबकरीब दो-दो ढाई-ढाई घंटे बिताए, राज्यों को क्या कहना है उनको बारीकी से सुना। आमतौर पर सरकार में भारत सरकार से कितने पैसे गए और कितनों का खर्च हुआ, इससे ज़्यादा बारीकी से बात नहीं होती है। हमारे भारत सरकार के भी अधिकारियों के लिए भी आश्चर्य था कि कई राज्यों ने बहुत ही उत्तम प्रयास किए हैं, पानी के संबंध में, पर्यावरण के संबंध में, सूखे की स्थिति को निपटने के लिए, पशुओं के लिए, असरग्रस्त मानवों के लिए। और एक प्रकार से पूरे देश के हर कोने में किसी भी दल की सरकार क्यों न हो, ये अनुभव आया कि इस समस्या की लंबी अवधि की परिस्थिति से निपटने के लिए परमानेंट सॉल्यूशंस क्या हो, कायमी उपचार क्या हो, उस पर भी ध्यान था। एक प्रकार से मेरे लिए वो लर्निंग एक्सपीरियंस भी था। और मैंने तो मेरे नीति आयोग को कहा है कि जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं उसको सभी राज्यों में कैसे ले आया जाए, उस पर भी कोई काम होना चाहिए। कुछ राज्यों ने, खास करके आंध्र ने, गुजरात ने टेक्नोलॉजी का भरपूर उपयोग किया है। मैं चाहूँगा कि आगे नीति आयोग के द्वारा राज्यों के ये जो विशेष सफल प्रयास है उसको हम और राज्यों में भी पहुँचाएँ। ऐसी समस्याओं के समाधान में जनभागीदारी एक बहुत बड़ा सफलता का आधार होती है और उसमें अगर परफेक्ट प्लानिंग हो, उचित टेक्नोलॉजी का उपयोग हो और समय सीमा में व्यवस्थाओं को पूर्ण करने का प्रयास किया जाए, उत्तम परिणाम मिल सकते हैं, ऐसा मेरा विश्वास है। ड्राउट मैनेजमेंट को लेकर के, वाटर कंजर्वेशन को लेकर के, बूंद बूंद पानी बचाने के लिए, क्योंकि मैं हमेशा मानता हूँ पानी ये परमात्मा का प्रसाद है। जैसे हम मंदिर में जाते हैं, कोई प्रसाद दे और थोड़ा सा भी प्रसाद गिर जाता है तो मन में क्षोभ होता है, उसको उठा लेते हैं और पांच बार परमात्मा की माफ़ी मांगते हैं। ये पानी भी परमात्मा का प्रसाद है। एक बूंद भी बर्बाद हो तो हमें पीड़ा होनी चाहिए। और इसलिए जल संचय का भी उतना ही महत्व है, जल संरक्षण का भी उतना ही महत्व है, जल सिंचन का भी उतना ही महत्व है। और इसीलिए तो per drop more crop, micro irrigation, कम से कम पानी से होने वाली फसल। अब तो खुशी की बात है कि कई राज्यों में हमारे गन्ने के किसान भी माइक्रो इरिगेशन का उपयोग कर रहे हैं, कोई ड्रिप इरिगेशन का उपयोग कर रहा है, कोई स्प्रिंकलर का कर रहा है। मैं इन राज्यों के साथ बैठा तो कुछ राज्यों ने पैडी के लिए भी राइस की जो खेती करते हैं, उन्होंने भी सफलतापूर्वक ड्रिप इरिगेशन का प्रयोग किया है और उसके कारण उनकी पैदावार भी ज़्यादा हुई, पानी भी बचा और मजदूरी भी कम हुई। इन राज्यों से मैंने जब सुना तो बहुत से राज्य ऐसे हैं कि जिन्होंने बहुत बड़े बड़े टारगेट लिए हैं, खास करके महाराष्ट्र, आंध्र और गुजरात, तीन राज्यों ने ड्रिप इरिगेशन में बहुत बड़ा काम किया है। और उनकी तो कोशिश है कि हर वर्ष दो दो तीन तीन लाख हेक्टेयर माइक्रो इरिगेशन में जुड़ते जाएँ। ये अभियान अगर सभी राज्यों में चल पड़ा तो खेती को भी बहुत लाभ होगा, पानी का भी संचय होगा। हमारे तेलंगाना के भाइयों ने मिशन भागीरथी के द्वारा गोदावरी और कृष्णा नदी के पानी का बहुत ही उत्तम उपयोग करने का प्रयास किया है। आंध्र प्रदेश ने नीरू प्रगति मिशन, उसमें भी टेक्नोलॉजी का उपयोग, ग्राउंड वाटर रिचार्जिंग का प्रयास। महाराष्ट्र ने जो जन आंदोलन खड़ा किया है, उसमें लोग पसीना भी बहा रहे हैं, पैसे भी दे रहे हैं। जलयुक्त शिविर अभियान, सचमुच में ये आंदोलन महाराष्ट्र को भविष्य के संकट से बचाने के लिए बहुत काम आएगा, ऐसा मैं अनुभव करता हूँ। छत्तीसगढ़ ने लोक सुराज जल सुराज अभियान चलाया है। मध्य प्रदेश ने बलराम तालाब योजना, करीब करीब बाईस हजार तालाब, ये छोटे आंकड़े नहीं है, इस पर काम चल रहा है। उनका कपिल धारा कूप योजना, उत्तर प्रदेश ने मुख्यमंत्री जल बचाओ अभियान, कर्नाटक ने कल्याणी योजना के रूप में कुओं को फिर से जीवित करने की दिशा में काम आरंभ किया है। राजस्थान और गुजरात जहाँ अधिक पुराने ज़माने की बावरियाँ हैं, उसको जल मंदिर के रूप में पुनर्जीवित करने का एक बड़ा अभियान चलाया है। राजस्थान ने मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान चलाया है। झारखंड वैसे तो जंगल इलाका है, लेकिन कुछ इलाके हैं जहाँ पानी की दिक्कत है। उन्होंने चेक डैम का बहुत बड़ा अभियान चलाया है। उन्होंने पानी रोकने की दिशा में प्रयास चलाया है। कुछ राज्यों ने नदियों में ही छोटे-छोटे बाँध बना करके 10-10, 20-20 किलोमीटर पानी रोकने की दिशा में अभियान चलाया है। ये बहुत ही सुखद अनुभव है। मैं देशवासियों को भी कहता हूँ कि ये जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर हम तय करें, पानी की एक बूंद भी बर्बाद नहीं होने देंगे। अभी से प्रबंध करें, पानी बचाने की जगह क्या हो सकती है, पानी रोकने की जगह क्या हो सकती है। ईश्वर तो हमारी ज़रूरत के हिसाब से पानी देता ही है, प्रकृति हमारी आवश्यकता की पूर्ति करती ही है, लेकिन हम अगर बहुत पानी देख करके बेपरवाह हो जाएँ और जब पानी की मौसम समाप्त हो जाए तो बिना पानी परेशान रहे, ये कैसे चल सकता है? और ये कोई पानी मतलब सिर्फ किसानों का विषय नहीं है जी। ये गाँव, गरीब, मजदूर, किसान, शहरी, ग्रामीण, अमीर, गरीब, हर किसी से जुड़ा हुआ विषय है। और इसलिए बारिश की मौसम आ रही है तो पानी ये हमारी प्राथमिकता रहे। और इस बार जब हम दिवाली मनाएँ तो इस बात का आनंद भी लें कि हमने कितना पानी बचाया, कितना पानी रोका। आप देखिए, हमारी खुशियाँ अनेक गुना बढ़ जाएगी। पानी में वो ताकत है, हम कितने ही थक करके आए हों, मुँह पर थोड़ा सा भी पानी छिड़कते हैं तो कितने फ्रेश हो जाते हैं। हम कितने ही थक गए हो, लेकिन विशाल सरोवर देखें या सागर का पानी देखें तो कैसी विराटता का अनुभव होता है। ये कैसा अनमोल खजाना है परमात्मा ने दिया हुआ। जरा मन से उसके साथ जुड़ जाएँ, उसका संरक्षण करें, पानी का संवर्धन करें, जल संचय भी करें, जल सिंचन को भी आधुनिक बनाएँ। इस बात को मैं आज बड़े आग्रह से कह रहा हूँ, ये मौसम जाने नहीं देना है। आने वाले चार महीने बूंद बूंद पानी के लिए जल बचाओ अभियान के रूप में परिवर्तित करना है।